उत्रपर्देश के हर्दोई के सुर्सा थाना इलाके में दोपक्षों में जम कर बवाल हो गया और लाठी डंडे वह इत पत्थर चले जिससे दोनों पक्षों से लगबग एक दर्जन से अधिक लोग खायल हो गए जिने इलाज के लिए जिला अस्पताल में भरती करवाया ग सुर्सा थाना इलाके के जवरा खेडा गाउं में दोपक्षों में जमीन को लेकर विवाद चल रहा है इसी विवाद के चलते शनिवार के सुभे किसी बात को लेकर पहले कहा सुनी हुई इसके बाद जब दोनों पक्षों की लोग इकटे हो गए तो लाठी डंडे वह इत पथर चलने लगी इस घटना में दोनों पक्षों से करीब 15 लोग घाय हो गए हैं सुचना मिलने पर मोके पर पहुची पुलिस और घायलों को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भर्टी करवाया गया आपर पुलिस अधिक्षे ज्यानन जे सिंग ने बताया कि दोनों पक अनका मारर आएं लोगन इसकता चलो महलोग जनो महलोगन पुलिस अधिक्षे ज्यानन जाई आएं माररा जाएं तो सदका बहुत भी कटना आएं अननल तोटदार अनल बढ़ियादी गिराई थाई ने आचल की पोटदारी ने इस इद्धे लोग गाल होई आप लोग आप च्छे लोग है च्छे जनों साथ जनों सब्सक्राइब बहुत नारों है यह सर पहले से कुछ जमीनी मामला चला रहा तो लेकर इनों लोगों ने अपना प्लान बना लिया और यह खेत पर गए खेत पर मारी जोपड़ी रखी हुई कि उसने इनों लोगों ने आग लगा द आगे जाने आगे जाने तो लोगों ने लोगों ने बढ़े बढ़े आम नहीं थाएंगे तो क्यों नहीं थाओगे इतने मेरे भाई के लाठी एकमार दीर इसकी बाँ टूट गई फिर्द हुआ इनों ने अद्दाल लाठी चलाने लेगे फिर्द मेरे पास तो कुछ नहीं सकता फिर्द मैने भी दो चार दंडे चीने तब ही एकमार पीट फरफ होगे इसमें कितने लोगों गालुए है इस i'll tap है तरफ जो की सिम्रार चांकी बनाने उस में दो पक्षों में आपस के पाइबारिक लोग ते cover park park ये इस بेहिड दो़ों को क्लिक करे हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें घंडे बादी